ॐ हरि ॐ हरि ॐ हरि ॐ ॐ हरि ॐ हरि ॐ।
श्री गणेशाय नमः। हर हर महादेव। PARMARTH ASTRO में आपका बहुत बहुत स्वागत। ज्योतिषसीखें। आज ज्योतिष विषय की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आज का विषय है राशि परिचय। राशि का अर्थ है ढेर। तारा समूहों के ढेर को ही राशि कहा जाता है। संपूर्ण आकाश को 27 नक्षत्रों में बांटा गया है। एक नक्षत्र का मान 13.20 डिग्री, इस हिसाब से सवा दो नक्षत्रों की एक राशि होती है। संपूर्ण आकाश का मान 360 डिग्री माना गया है। इन 360 डिग्रियों में 27 नक्षत्र बांटे गए हैं और 27 नक्षत्रों को 12 राशियों में बांटा गया है। इस मान से एक राशि 30 अंश की होती है। 12 का गुणा 30 से कर दें तो 360 डिग्री संपूर्ण आकाश, यह संपूर्ण आकाश का मान होगा। और 27 का गुणा 13.20 डिग्री से कर दें तो भी 360 ये आकाश का मान होता है। ज्योतिष शास्त्र में कुल 12 राशियों के नाम इस प्रकार से हैं। सर्वप्रथम आकाश मंडल में पूर्वी क्षितिज पर मेष राशि दिखाई देती है। मेष राशि अश्वनी नक्षत्र के 4 चरण और भरणी नक्षत्र के 4 चरण, कृतिका का प्रथम चरण, सवा दो नक्षत्र, इनसे बनती है एक राशि। तो प्रथम राशि हो गई मेष। इसी क्रम से 12 राशियों का नामकरण करेंगे तो सवा दो नक्षत्रों के हिसाब से 12 राशियां बनती हैं। आइए राशियों के बारे में जानते हैं। मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन। अब आप एक लग्न चक्र बना लीजिए और उसमें एक से लेकर के बारह तक की राशियाँ लिख दीजिए। जो पहला भाव है उसमें एक राशि, वहाँ मेष राशि स्थापित कर दें। दूसरे भाव में वृष, तीसरे में मिथुन, चौथे भाव में कर्क, पांचवें भाव में सिंह, छठे भाव में कन्या, सातवें भाव में तुला, आठवें भाव में वृश्चिक, नौवें भाव में धनु, दसवें भाव में मकर, ग्यारहवें भाव में कुंभ, बारहवें भाव में मीन। अब आप पंचम भाव में देखिए पांचवी राशि है, यहाँ पर लिख दीजिए सूर्य। ये सिंह राशि है, सिंह राशि के स्वामी होते हैं सूर्य। और उससे अगली राशि कन्या राशि, कन्या राशि के स्वामी होते हैं बुध। उससे अगली राशि शुक्र, ये सातवें नंबर की राशि है। इसी प्रकार से आठवीं वृश्चिक, ये मंगल की राशि है। नौवीं धनु, ये गुरु की राशि है। दसवीं मकर, ये शनि की राशि है। तो आगे के हमने पांच भावों में क्रमशः बुध, शुक्र, मंगल, गुरु और शनि सूर्य की राशि का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब चौथे भाव में फिर से आ जाइए। चौथे भाव में हमें कर्क राशि प्राप्त हुई, इसके स्वामी हैं कर्क राशि के चंद्र। अब चंद्र से तीसरे भाव में देखेंगे तो हमें पुनः मिथुन राशि, जिसके स्वामी बुध। दूसरे भाव में वृष राशि मिलेगी, इसके स्वामी शुक्र। और प्रथम भाव में मेष राशि, इसके स्वामी मंगल। इसके बाद बारहवें भाव में हमें मीन राशि प्राप्त होगी, जिसके स्वामी गुरु। और ग्यारहवें भाव में हमें कुंभ राशि प्राप्त हुई, जिसके स्वामी हुए शनि। तो हमने देखा कि पांच राशियां सूर्य का प्रतिनिधित्व कर रही हैं और इसी क्रम से पांच राशियां बुध, शुक्र, मंगल, गुरु, शनि, ये चंद्र राशियों का प्रतिनिधित्व कर रही हैं।
इस क्रम से बारह भावों में बारह राशियाँ बिठा देनी चाहिए। हर दो राशियों के स्वामी एक ग्रह हैं। इस क्रम से राशियों का विवेचन होता है। अब राशियों के स्वामियों को हम आपको बड़ी सरलता से इस श्लोक के माध्यम से बता रहे हैं। ये श्लोक आप अपना कॉपी पेन निकाल लीजिए और नोट कर लें। मेषवृश्चिकयोर्भौमः शुक्रो वृषतुलाधिपः बुधः कन्या मिथुनयोः पतिः कर्कस्य चंद्रमा। स्वामी मीनधनुर्जीवः शनिर्मकरकुम्भयोः सिंहस्याधिपतिः सूर्यः कथितो गणकोत्तमः। कन्या राहोर्गृहं प्रोक्तं केतोश्च मीनसंज्ञकम्। अब एक नीचे चार्ट दे रहे हैं, इसमें संपूर्ण राशियों की संख्या और स्वामी ग्रह लिखे हैं, इसे आप नोट कर लें। जिस प्रकार नक्षत्रों के स्वामी अलग-अलग देवता हैं, उसी प्रकार विभिन्न राशियों के स्वामी विभिन्न ग्रह माने गए हैं। केवल सूर्य और चंद्रमा एक एक राशि के स्वामी हैं, अन्य पांच ग्रह दो दो राशियों के स्वामी हैं, जिन्हें नीचे एक हम चार्ट दे रहे हैं, उसमें आप देख करके नोट कर लें। और एक विशेष बात, राहु तथा केतु यह छाया ग्रह हैं। यह किसी राशि के पृथक स्वामी नहीं हैं, परंतु कुछ ज्योतिषियों एवं विद्वानों के मतानुसार राहु का कन्या राशि पर तथा केतु का मिथुन मिथुन राशि पर आधिपत्य माना जाता है। ज्योतिष सीखने वाले सभी शिक्षार्थी राशियों को याद करने के साथ साथ उन राशियों के अंक संख्या को बार बार याद करें। जैसे मेष के लिए एक, जैसे ही एक नंबर दिखे तो हमें ये हो कि यहाँ इसका ये मेष राशि है और इसके स्वामी मंगल हैं। वृष राशि के लिए दो, इसी प्रकार मिथुन के लिए तीन, कर्क के लिए चार, सिंह के लिए पाँच, कन्या के लिए छः, तुला के लिए सात, वृश्चिक के लिए आठ, धनु के लिए नौ, मकर के लिए दस, कुंभ के लिए ग्यारह और मीन के लिए बारह। ये अंक लिखे जाते हैं और इन अंकों को खूब अच्छी तरह से याद कर लेना चाहिए। इस प्रकार से आज के वीडियो में हमने राशि एवं राशियों को बारह भाव में किस प्रकार लिखते हैं, उनके स्वामी कौन-कौन से हैं, ये सब हमने विस्तृत जानकारी प्राप्त की। आगे यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, हमें अच्छा लगेगा। हर हर महादेव।